हेलो स्टूडेंट्स, मैं वैभव आपका अपनी क्लास में स्वागत करता हूं। आज हम इंटेग्रल्स का Excercise 7.2 समझेंगे और क्वेश्चन को हल करने की कोशिश करेंगे। और साथ ही मैं आशा करता हूं कि मैंने पिछली एक्सरसाइज जो करवाई थी वो आपको समझ में आ गई होगी, आपने कुछ प्रैक्टिस भी कर ली होगी। तो पहले हम ये देखते हैं कि Excercise 7.2 किस चीज़ पर बेस्ड क्वेश्चंस पर है। तो 7.2 में हमें एक मेथड सिखाया गया है, मेथड ऑफ इंटीग्रेशन। तो हमारे जो मेथड्स हैं वो टोटल कितने हैं पहले हम ये देख लेते हैं। एक है सब्स्टिट्यूशन मेथड, दूसरा है पार्शियल फ्रैक्शन मेथड और तीसरा है इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स। तो ये जो एक्सरसाइज है 7.2 ये सब्स्टिट्यूशन मेथड सिखाने के लिए है। तो अब हम क्वेश्चन करेंगे इस तरह से कि हमें समझ में आ जाए कि सब्स्टिट्यूशन की हेल्प लेकर हम इंटेग्रल्स को किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। तो सब्स्टिट्यूशन होता क्या है दरअसल? सब्स्टिट्यूशन हमने, तुमको याद होगा, सब्स्टिट्यूशन नाम तुमने जो पहले सुना हुआ है वो कहाँ सुना है? सबसे पहले क्वेश्चन तुमने किए हैं सब्स्टिट्यूशन के, लेकिन linear equations in two variables जो चैप्टर था, कौन सी क्लास में? टेंथ क्लास में, उसमें तुमने लीनियर इक्वेशंस को सॉल्व किया था सब्स्टिट्यूशन मेथड से। तो वहां पर हम क्या करते थे, अगर तुम्हें याद हो तो हम या तो y को इन टर्म्स ऑफ x लिखते थे या x को इन टर्म्स ऑफ y लिखते थे। तो इसको कहते हैं सब्स्टिट्यूशन। हम किसी भी एक वेरिएबल को किसी दूसरे वेरिएबल के तौर पर लिखें, इसको सब्स्टिट्यूशन कहा जाता है। वहां पर तो दो वेरिएबल थे x y, और इंटीग्रेशन उससे काफी हद तक अलग है। तो इसमें हम क्या करेंगे, जैसे कि हमारे पास इंटेग्रल है एफ एक्स डी एक्स, इसको हमने सॉल्व करना है। तो अगर हम सब्स्टिट्यूट करना चाहें तो हम कर सकते हैं कि x को हम कोई तीसरा वेरिएबल ले लेंगे z, g of z, इसमें बदल लेंगे, x की जगह g of z put करेंगे तो dx की जगह क्या आ जाएगा, देखो हम इसका अगर डेरिवेटिव करें तो g dash z d z, तो इंटेग्रल किस में बदल जाएगा, इंटेग्रल बदल जाएगा f of g z g dash z d z. तो अब तुम कहोगे सर ये तो आसान इंटेग्रल को मुश्किल बनाने का तरीका नजर आ रहा है। नहीं स्टूडेंट्स, बिल्कुल नहीं। ये सब्सटीट्यूशन मेथड क्योंकि मैं पहली बार समझा रहा हूं तुमको, और दूसरी बात ये कि मैंने रिलेटिवली सिंपलर एक इंटेग्रल जो हमें लग रहा था उसमें सब्सटीट्यूट x को कर दिया, इस वजह से ये थोड़ा सा लेंथी और डिफिकल्ट इंटेग्रल लगने लग गया। जबकि एक्चुअल में जब हम इंटेग्रेशन में सब्सटीट्यूट करते हैं वेरिएबल को तो वो इंटेग्रल सॉल्वेबल हो जाता है, इजी हो जाता है। तो मैं ज्यादा डिटेल में ना जाता हुआ सीधा एग्जाम्पल ही कंसिडर करता हूं। चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं हम, सब्सटीट्यूशन मेथड से किस तरह से हम क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, बड़ा ही प्यारा एग्जाम्पल है। देखो, मान लो हमारे पास एक इंटेग्रल है tan power four root x secant square root x whole upon root x d x. अब तुम कहोगे कि सर ये तो बड़ा ही भयानक सा इंटेग्रल आपने ले लिया। देखने में फिलहाल ये ऐसा ही लग रहा है कि डिफिकल्ट है, लेकिन हम एक छोटा सा जब सब्सटीट्यूशन करेंगे तो तुम देखोगे ये बिल्कुल आसान बन जाएगा। कैसे, चलो देखते हैं। हम ऐसा करते हैं, हम tan रूट एक्स को z put कर देते हैं। तो डिफ्रेंशिएट किया हमने, differentiate with respect to x, तो तुम जानते हो tan रूट एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, secant square root x upon two root x. मैं डेरिवेटिव को ज्यादा डिफाइन नहीं करूंगा, अब मैं ये मान के चल रहा हूं कि तुमको डेरिवेटिव अच्छी तरह समझ में आ रहा है। Is equal to d z by d x. इस तरह से हमने डिफ्रेंशिएशन कर दी। अब यहां पर tan power four root x है, तो tan रूट एक्स की पावर फोर, उसको तो हम z की पावर फोर लिख देंगे। Secant square root x upon root x, ये क्या बन रहा है, ये यहां पे हमें दिखाई दे रहा है। चलो ऐसा करते हैं, थोड़ा और एडजस्ट करते हैं इसको, क्योंकि यहां पर हमको कहीं भी टू नजर नहीं आ रहा, तो टू को हम उधर भेज देते हैं और dx को इधर भेज देते हैं। तो क्या बन गया हमारे पास, देखो secant square root x upon root x d x is equal to two d z. तो हम देख रहे हैं कि secant square root x upon root x d x, इस पूरी की जगह क्या आ जाएगा, टू डी जेड आ जाएगा, और tan रूट एक्स जो है उसकी जगह z आएगा, तो ये z पावर फोर हो जाएगा। तो हमारा इंटेग्रल क्या बन गया, देखो, therefore I is equal to integral z power four d z और टू आगे, क्योंकि ये टू डी जेड था। अब देखो जरा, अब ये बड़ा ही डिफिकल्ट और भयानक दिखने वाला इंटेग्रल कितना सिंपल बन गया, बन गया ना। और किसकी वजह से हुआ? सिर्फ और सिर्फ सब्सटीट्यूशन की वजह से हुआ। तो इसको सॉल्व करना कौन सा मुश्किल है। टू हम जानते हैं अब x पावर n का ये वाला formula x power n d x कल किया था, तो इसका इंटेग्रल का आंसर क्या होता है? X power n plus one upon n plus one plus c, यही होता है। यानी कि x की जितनी पावर होती है उसमें एक प्लस कर देते हैं, डिवाइडेड बाय वही नंबर आ जाता है। तो यहां x का फंक्शन था और हम इंटेग्रेशन भी x के विद रिस्पेक्ट टू कर रहे थे, तो यहां z का फंक्शन है और हम इंटीग्रेशन भी z के विद रिस्पेक्ट टू कर रहे हैं, तो ठीक है, ये आ जाएगा z power five upon five plus c. ठीक है, समझ में आ गया, कोई मुश्किल काम नहीं है। तो i आ गया two by five z power five plus c which is equal to, अब देखो ये जो z है ना, ये वाला, ये हमने इंट्रोड्यूस किया है इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन तो इन टर्म्स ऑफ x था, तो हमारी ये जिम्मेदारी बनती है कि हम आंसर भी इन टर्म्स ऑफ x ही दें। तो z की जगह क्या आ जाएगा? X। और वो कैसे आएगा? Z की वैल्यू क्या थी, हमने खुद ही तो पुट की है। देखो ये z की जगह tan रूट x आएगा, तो tan root x power five plus c. तो इस तरह से सब्सटीट्यूशन से एक डिफिकल्ट लगने वाला जो इंटेग्रल है वो सॉल्व हो गया। तो आई थिंक ये समझ में आ गया होगा तुमको। अब ऐसा करते हैं, इसकी हेल्प से कुछ एक और इंटेग्रल सॉल्व करके देखते हैं जिनको हम क्या कहेंगे, अपने फॉर्मूलों की लिस्ट में शामिल करेंगे। तो सबसे पहले करें जरा सॉल्व। हम देखते हैं कि इंटेग्रल tan x क्या बनेगा। इंटेग्रल tan x को हम इस तरह लिख सकते हैं, sin x upon cos x dx लिख सकते हैं। tan x को sin अपॉन cos x मैंने लिख लिया। अब मैं क्या करूंगा, put किसको कॉस करूं पुट? मैं ऐसा करता हूं, कॉस एक्स को z put कर देता हूं, put cos x equal to z। तो डिफ्रेंशिएट किया मैंने विद रिस्पेक्ट टू x। तो स्टूडेंट्स एक बात और मैं बता देता हूं, हम इस तरह से इसको नहीं लिखेंगे, हम डिफ्रेंशिएशन के बाद सीधा इस स्टेप पे आएंगे, मतलब dx यहीं पे मैं लिखूंगा, इसको इसके साथ कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी। तो minus sine x dx is equal to dz। अब यहां पे माइनस तो है नहीं, तो माइनस को दूसरी तरफ ले जाओ, तो हमारे पास आ गया sine x dx is equal to minus dz। तो चलो फिर इस इससे हमें क्या मिला, इंटेग्रल क्या बन गया देखते हैं। तो देखो साइन एक्स डी एक्स की जगह माइनस डी जेड आ जाएगा यहां पर, और कॉस एक्स की जगह जेड। तो therefore integral is equal to minus हमने यहां लगा दिया पहले ही, integral d z upon z। तो इसका इंटेग्रल का फॉर्मूला क्या था हम सब जानते हैं, log mod z plus c। अब z की जगह मैंने पिछले एग्जांपल में भी समझाया था कि हमें इन टर्म्स ऑफ x लेके आना है क्वेश्चन को, तो i कितना आ गया, minus log mod cos x plus c। और ये तो है ही, साथ में हम एक और तरह से भी इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इस माइनस को मैं आगे अगर लेके जाऊं तो कॉस की पावर माइनस वन बन जाएगी। हम सब जानते हैं इस प्रॉपर्टी के बारे में लॉग की, कि जो पावर होती है वो आगे मल्टीप्लाई में आ जाती है, तो उसका रिवर्स प्रोसेस मैंने किया। इसका फायदा क्या होगा, हमें एक ज्यादा कॉम्पैक्ट रिजल्ट मिलेगा। ये बन जाएगा वन अपॉन कॉस एक्स का मॉड प्लस सी। तो ये कॉम्पैक्ट कैसे हुआ, वन अपॉन कॉस क्या होता है, सीकेंट एक्स। तो ये रिजल्ट हमें मिला है, यानी कि हम लिख सकते हैं integral of tan x dx is equal to log mod secant x plus c। Secant में लाने का के दो कारण हैं, एक तो ये माइनस हट गया यहां से, थोड़ा कॉम्पैक्ट हो गया, और दूसरा हम शुरू से देखते आए हैं कि आइडेंटिटीज ट्रिग्नोमेट्री में भी टैन और सीकेंट को रिलेट करती हैं, तो ये जो रिजल्ट है वो एक फॉर्मूले के तौर पे तुम अपनी लिस्ट में शामिल कर सकते हो। और एक बात अब सब्स्टिट्यूशन की एक खास बात समझो स्टूडेंट्स, देखो ऐसा नहीं है कि हम हर एक क्वेश्चन में सब्सटीट्यूशन कर सकते हैं और बगैर सोचे समझे। सब्सटीट्यूशन करने के लिए हमें यह देखना होता है कि यहां पर मैं जिसको सब्सटीट्यूट कर रहा हूं उसका डेरिवेटिव भी यहीं मुझे दिखना चाहिए। मैंने यहां पर सीकेंट रूट एक्स को क्यों नहीं सब्सटीट्यूट किया, सोचो, क्योंकि सीकेंट रूट एक्स का जो डेरिवेटिव है वो secant root x tan root x upon two root x बनता, तो यहां पे तो सीकेंट स्क्वायर है, यहां टेन की पावर फोर है, तो ये थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल बढ़ा देता। जबकि टेन रूट एक्स का derivative secant square root x upon root x, वो तो यहां मुझे पड़ा दिखाई दे रहा है, यहां डेरिवेटिव है, ये फंक्शन है। अच्छा, आ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो कॉस एक्स का डेरिवेटिव हमको यहां पर दिखाई दे रहा है। तो सब्सटीट्यूशन करने से पहले ऐसा नहीं है कि हम किसी को भी कभी भी सब्सटीट्यूट कर सकते हैं। सब्सटीट्यूशन करने से पहले एक बार यह देखना चाहिए कि dx के साथ मल्टीप्लाई में, एक बार फिर मैं बता रहा हूं, ध्यान से सुन लो, dx के साथ मल्टीप्लाई में हमारे पास डेरिवेटिव होना चाहिए। अगर मैं sin x को यहां पे z put करूंगा तो ऑब्वियसली उसका डेरिवेटिव cos x आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, sin x का डेरिवेटिव cos x आएगा, लेकिन वो dx के साथ मल्टीप्लाई में नहीं पड़ा। देखो क्या बन जाएगा, मैंने sin x को z put किया तो cos x dx जो है वो dz बनेगा, जबकि हमारे पास क्या है, हमारे पास है dx upon cos x। तो ये टर्म कैसे बनेगी, बन ही नहीं सकती। तो स्टूडेंट्स ये ध्यान देने वाली बात है कि जिसको भी तुम सब्सटीट्यूट करोगे उसका डेरिवेटिव dx के साथ मल्टीप्लाई में तुम्हें दिखना चाहिए, और ये चीज पता लगाना कोई बहुत डिफिकल्ट बात नहीं है। हम क्वेश्चन करेंगे, Excercise 7.2 जब शुरू करेंगे तो तुमको पता लग जाएगा कि ये कोई डिफिकल्ट काम नहीं है। तो चलो फिर हम एक और फॉर्मूला करते हैं तैयार अपना, जैसे कि ये tan x का फॉर्मूला तैयार किया है, अगला फॉर्मूला तैयार करते हैं। हम इंटेग्रल कंसिडर करते हैं cot x dx। ये फॉर्मूला लिख लो अपनी लिस्ट में स्टूडेंट्स। तो cot x को मैं लिख सकता हूं cos x upon sin x dx। तो अब बताओ कौन सा फंक्शन है और कौन सा डेरिवेटिव। ऑब्वियसली डेरिवेटिव तो cos x ही तुमको कंसीडर करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि dx के साथ मल्टीप्लाई में तो यही है। तो फिर फंक्शन कौन सा लोगे, सब्स्टिट्यूट किसे करोगे, ऑब्वियसली sin x को। तो हम लिखते हैं put sin x is equal to z, तो differentiate with respect to x cos x dx is equal to dz।
तो हमारा इंटेग्रल क्या बन गया, therefore I is equal to integral dz cos x dx जो है वो यहां पे देखो वो बन गया dz upon sine x z है अपॉन z, तो ये बन गया log mod z plus c। तो ये क्या बन गया, log mod sin x, क्योंकि हमने दोबारा x में लेके आना है। तो जो अब फॉर्मूला हमारे सामने है वो ये है, integral cot x dx is equal to log mod sin x plus c। तो ये है हमारा अगला फॉर्मूला जो कि हमें सब्सटीट्यूशन मेथड को यूज करके मिला है। तो I think ये तुमने लिख लिया होगा। अगले फॉर्मूले की तरफ चलते हैं जो कि हम फॉर्मूले के तौर पे यूज करेंगे जिस रिजल्ट को। इंटेग्रल कंसीडर करो सीकेंट एक्स dx, मैं कुछ इसमें मल्टीप्लाई डिवाइड करूंगा। सीकेंट एक्स मल्टीप्लाई किया secant x plus tan x divided by secant x plus tan x dx। मैंने क्या किया, सीकेंट एक्स का इंटेग्रल करने के लिए secant x plus tan x से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लिया। अब सब्सटीट्यूशन मैंने करनी है, ऑब्वियसली एक्सरसाइज सब्सटीट्यूशन की चल रही है, उसी के एग्जांपल्स ले रहा हूं मैं। तो secant x plus tan x को हम z put कर देते हैं। देखो, put secant x plus tan x is equal to z। कई बुक्स में t भी लिखते हैं, तुम t भी लिख सकते हो, z लिख सकते हो, y लिख सकते हो, तुम्हारी अपनी मर्जी है। मुझे z पसंद है तो मैं z लिख रहा हूं, तुमको t पसंद हो तो t लिखो, तुमको y पसंद हो तो y लिखो, मतलब अपनी पसंद से वेरिएबल चूज कर लो, तुम्हें अच्छा भी लगेगा। तो डिफ्रेंशिएट करो, differentiate with respect to x। तो सीकेंट का डेरिवेटिव होता है सीकेंट एक्स सारी dz बनेगी। कैसे, इन दो टर्म्स में से हमने क्या किया, सीकेंट एक्स कॉमन ले लिया। तो पहले मैं यहां वाली टर्म लिख देता हूं सीकेंट एक्स प्लस, फिर इन दोनों में से क्या रह गया, tan x dx is equal to dz। तो ये सारा dz बन गया और ये है z। तो therefore I is equal to integral dz upon z। तो ये बन गया log mod z plus c। तो z की जगह अब हम दोबारा से secant x plus tan x लिखने लगे हैं, तो हमारे पास रिजल्ट क्या आ गया, ये फॉर्मूला लिख लो स्टूडेंट्स, Integral of secant x equal to log mod secant x plus tan x plus c. तो ये आ गया हमारे पास रिजल्ट, और ये फॉर्मूलों में तुमने शामिल कर लेना है। एक और रिजल्ट है हमारे पास इससे अगला, integral of cosecant x dx। तो तुम इसी तरह उसको सॉल्व करके देख सकते हो। मैं तुम्हें सीधा रिजल्ट बता देता हूं कि वो रिजल्ट क्या आएगा। वो रिजल्ट है students log mod cosecant x minus cot x plus c. तुम इसी तरह बिल्कुल सॉल्व करके अपने आप देख सकते हो। तो ये दोनों तुम अपनी रिजल्ट में शामिल कर लो, जो भी तुमने रिजल्ट्स की लिस्ट बनाई हुई है, ताकि उनको फॉर्मूले के तौर पे आगे हम यूज कर सकें। तो अब मेरे ख्याल से हमारी इतनी तैयारी हो चुकी है कि हम Excercise 7.2 को स्टार्ट कर सकें। तो चलो Excercise 7.2 का पहला क्वेश्चन करते हैं। ये है हमारा Excercise 7.2 का पहला question, integral of two x upon one plus x square. यहां पर कौन सा फंक्शन है और कौन सा डेरिवेटिव ये पता लगाना बिल्कुल आसान है। वन प्लस एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव करो टू एक्स आएगा, वो ऊपर भी है डी एक्स के साथ मल्टीप्लाई में, तो लिखो put one plus x square is equal to z. हमने इसको डिफ्रेंशिएट किया with respect to x, two x d x is equal to d z. तो देयरफॉर हमारा इंटेग्रल क्या बन गया, डी जेड अपॉन जेड, जिसका आंसर आएगा log mod z plus c. तो इंटेग्रल की वैल्यू क्या बन गई, log mod one plus x square plus c. अब वन प्लस एक्स स्क्वायर, अगर एक्स को हम रियल नंबर ही मान रहे हैं, क्योंकि ये सारी इंटीग्रेशन जो हम कर रहे हैं या कैलकुलस जितना भी हम ट्वेल्थ क्लास में कवर कर रहे हैं वो सारे रियल वैल्यूड फंक्शन है, एक्स को हम रियल ही मानकर चल रहे हैं, तो यहां पर ब्रैकेट भी लगा सकते हो, क्योंकि हम जानते हैं कि वन प्लस एक्स स्क्वायर कभी भी नेगेटिव नहीं होगा। मॉड लगाना है, मॉड भी गलत नहीं होगा, लेकिन क्योंकि वन प्लस एक्स स्क्वायर रहेगा ही पॉजिटिव, तो मॉड लगाने की बजाय ब्रैकेट से भी काम चल सकता है। तो I think ये समझ में आ गया होगा। चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है I is equal to integral of log x square upon x d x. ये है हमारा क्वेश्चन। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए देखो, सीधी सी बात है, log x का डेरिवेटिव याद करो, वन अपॉन एक्स होता है, तो one upon x d x के साथ मल्टीप्लाई में है ही, तो हम क्या करेंगे, put log x is equal to z, differentiate किया, differentiate with respect to x, तो log x का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स, साथ में d x is equal to d z. तो हमारा क्या बन गया integral, therefore I is equal to integral z square d z, क्योंकि log x का स्क्वायर था, log x z के बराबर है तो z का स्क्वायर और dx upon x यहां पर dz की वैल्यू के बराबर आ गया। तो इसका इंटेग्रल कितना आसान है देखो, one by three z cube plus c, क्योंकि एक पावर प्लस अपॉन में वही नंबर। तो रिजल्ट क्या आ गया, रिजल्ट हम लिखने जा रहे हैं, therefore I is equal to one by three log x cube plus c. तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर टू हमारा सॉल्व। थर्ड क्वेश्चन है हमारा I is equal to integral of one upon x plus x log x d x. तो क्योंकि log x जब भी तुम्हें दिखे ना, एक बात का ध्यान रखना कि one upon x d x जरूर बनाओ, जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने बनाया था। हमारे पास पिछले क्वेश्चन में log x का स्क्वायर था, तो log x को z put किया हमने, तो one upon x d x derivative बना। तो ऐसे ही अब यहां पर भी हमने कोशिश करनी है कि किसी तरह वन अपॉन एक्स अलग से dx के साथ मल्टीप्लाई में आ सके। तो उसके लिए हमने क्या किया, हमने x कॉमन ले लिया। तो x कॉमन लेने के बाद इन दोनों टर्म्स में क्योंकि x है, वन प्लस log x बचा। देखो x में से x कॉमन तो वन, x log x में से x कॉमन तो log x। अब इसको थोड़ा सा रीअरेंज करके लिखें ताकि हमें सब्सटीट्यूशन कैसे करनी है समझ में आ सके। तो हमने क्या किया, इसको ऐसे देखो लिखा, one plus log x into one upon x d x. अब हमें क्लियरली पता चल रहा है कि वन प्लस log x को z पुट करेंगे तो डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स आएगा। तो put one plus log x is equal to z, Differentiate with respect to x, one upon x d x is equal to d z, क्योंकि वन का डेरिवेटिव जीरो होता है बीइंग कांस्टेंट, तो one upon x d x d z बन गया। तो देखो वन अपॉन जेड और ये सारा डी जेड, तो हमारा इंटेग्रल क्या बन गया, therefore I is equal to integral d z upon z, ये पूरा डी जेड है, यहां भी लिखा जा सकता है, अपॉन ये जेड हो गया। तो log mod z plus c, तो इसका आंसर क्या आएगा, I is equal to log mod one plus log x plus c. Z की जगह हमें दोबारा से जो सब्सटीट्यूट किया हुआ होता है फंक्शन x का, वो वापस लिखना ही होता है, क्योंकि क्वेश्चन तो x में था, ये z जो है या तुम t put करोगे या y put करोगे या w put करोगे, जो भी पुट करोगे वो तो हमारा अपना क्रिएट किया हुआ वेरिएबल है, उसको हमें हटाना ही पड़ेगा। X में क्वेश्चन था तो x में ही आंसर। तो चलो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। फोर्थ क्वेश्चन है इसी एक्सरसाइज का, integral of sine x sine of cos x d x. तो इसमें क्या सब्सटीट्यूशन करें, क्योंकि इसमें तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर का चक्कर नहीं है, इसमें तो न्यूमरेटर में ही है सब कुछ। तो हमें यह देखना चाहिए कि dx के साथ कौन सा फंक्शन एज डेरिवेटिव आ सकता है। अगर हम कंसीडर करें साइन एक्स डी एक्स, तो साइन एक्स डेरिवेटिव अगर माने तो उसका जो फंक्शन होगा, यानी डेरिवेटिव साइन एक्स है तो इसका फंक्शन कौन सा होगा जिसका हमें डेरिवेटिव करना है, कॉस एक्स। माइनस आएगा ऑब्वियसली, वो हम बाहर लिख देंगे। तो ये हमें अब यहां से आइडिया मिल रहा है। और सबसे ऑड बात भी यही लग रही है कि हमें अक्सर साइन का जो एंगल है वो थीटा या एक्स होता है, लेकिन यहां पर साइन का एंगल अपने आप में कॉस एक्स है। तो सबसे ऑड चीज जो है उसको सबसे पहले तुम्हें लोकेट करके देखना चाहिए कि क्या यहां पर मैं इस तरह से सब्स्टिट्यूशन कर दूं कि ये सबसे ऑड चीज को ही मैं एक वेरिएबल मान लूं, z मान लूं, तो क्या इसका डेरिवेटिव पड़ा है। ये सबसे पहले तुम्हें लोकेट करना चाहिए, तो तेजी से क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है। तो put cos x is equal to z, differentiate with respect to x minus sine x dx is equal to dz, ये माइनस साइन उस तरफ चला गया, sine x dx is equal to minus dz। तो sine x d x d z बन गया, माइनस साइन ऑब्वियसली यहां लगेगा, और साइन ऑफ कॉस एक्स बन गया साइन ऑफ जेड। तो देयरफॉर इंटेग्रल बन गया minus sine z d z. तो साइन एक्स का इंटेग्रल कितना होता है? माइनस कॉस एक्स। तो यहां z है तो कॉस z हो जाएगा, minus cos z plus c. अब ये माइनस माइनस हो जाएंगे प्लस, तो कॉस z plus सी आ गया। लेकिन फिर वही बात, z को हमने रिप्लेस करना है कॉस एक्स से। तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया सॉल्व। चलो एक क्वेश्चन फटाफट और करके देखें। चलो एक क्वेश्चन और फटाफट देखते हैं। मैं अभी फिलहाल बीच में कुछ क्वेश्चंस हैं उनको छोड़ के थोड़ा आगे जा रहा हूं। मैं क्वेश्चन कर रहा हूं क्वेश्चन नंबर 15। तो I is equal to वो है x upon nine minus four x square d x. यहां पर तुम देखो कि फोर एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव x है, तो थोड़ा सा हिंट दूंगा मैं, क्वेश्चन तुमने खुद कोशिश करनी है सॉल्व करने की। इसको z put कर दिया, डेरिवेटिव करेंगे तो minus eight x d x d z बन जाएगा और x डी एक्स कितना आ जाएगा, minus one by eight d z. तो ये मैंने हिंट दे दिया है स्टूडेंट्स, तो तुमने कोशिश करनी है इसको खुद सॉल्व करने की। बाकी क्वेश्चन Excercise 7.2 के हम अगली क्लास में लेंगे। तब तक मैंने जो क्वेश्चन कराए हैं और जो फॉर्मूले कराए हैं उनकी प्रैक्टिस करो, उनको सीखो। और अब वैभव की तरफ से thank you.